कुछ कथावाचक से सुना है स्त्रियां शालिग्राम जी की पूजा नहीं कर सकती हैं, पर स्कंद पुराण में लिखा है कि स्त्रियां शालिग्राम जी की पूजा कर सकती हैं। उनमें से मैं भी हूं जो ये कहता हूं कि शालिग्राम जी की पूजा सामान्य तौर से स्त्रियां ना करें। मैं तो पुरुषों के लिए भी बोलता हूं, अगर वो सिस्टमैटिकली नहीं कर सकते तो प्लीज ना करें, क्योंकि शालिग्राम जी इस धरा पर साक्षात, पहली बात इसमें दो चीजें और सुन लीजिए, एक तो ये कि स्त्रियां ना करें और दूसरा ये कि आज की तारीख में अगर मैं प्रश्न करूं तो कितने लोगों के पास ओरिजिनल शालिग्राम जी हैं? मेरा फिर प्रश्न ये है, शालिग्राम जिसे कहा गया कि नारायण का साक्षात निवास है जिसमें, वो सामान्य पत्थर नहीं है। उसमें अंतरिक्ष की असीम ऊर्जाओं को समेटकर अपने अंदर रखकर विस्फोट करने की ताकत है, और वो वो उस पत्थर की विशेषता है। इसलिए परमात्मा अपनी सुप्रीम पावर के साथ उसमें रहते हैं। लेकिन प्रश्न ये है, क्या आपके पास ओरिजिनल शालिग्राम है? तो मैं कहूंगा शायद हजारों में से किसी के एक के पास मिले तो बड़ी बात है, लेकिन बात वही है कि एक चमत्कारिक पत्थर को एक्टिवेट कैसे किया जाए, और अगर आपने एक्टिवेट कर भी लिया तो एक्टिवेट करने के बाद आप उसका उससे उससे व्यवहार कैसे कर पाएंगे, और अगर आपने गलत कर लिया तो वो मशीन आपके लिए आपके लिए दिक्कत बन सकती है। सो, इतनी पावरफुल चीज को, इतनी असीम ऊर्जा से भरी चीज को क्या आप संभाल सकते हैं? या भाव की बात नहीं हो रही है, या टेक्निक्स की बात हो रही है, नॉलेज की बात हो रही है। तो अंतरिक्ष के अंदर असीम ऊर्जा को खींचकर अपने अंदर समाहित करने वाला पत्थर शालिग्राम पत्थर कहलाता है। इसमें ठाकुर जी वास करते हैं, जिन्हें हम साक्षात ठाकुर जी कहते हैं। तो वो ऊर्जा, इतनी ऊर्जा को संभालने वाला अगर कोई है तो क्या हम उसको संभाल सकते हैं? प्रश्न ये है, बात ये है, इसलिए ये चर्चा की गई है। अब आपने कहा कि स्कंद पुराण में वर्णन है कि स्त्रियां कर सकती हैं, लेकिन क्या आज की स्त्रियां कर सकती हैं? कौन स्त्रियों की बात है, जरा उसमें डिटेल में जाइए, उसमें यह भी बताया है कि किस तरह के क्या होना चाहिए, किसके पास उतना सतीत्व है, किसके पास उतना बल है, किसके पास उस, उतनी स्थिरता है, किसके पास उतना बोध है। इन चीजों पर भी आपको गौर करना होगा। सिर्फ आप उसे पत्थर ना समझें, अंतरिक्ष में होने वाली घटनाओं का साक्षात दर्शन है शालिग्राम जी। ठाकुर जी का साक्षात निवास है शालिग्राम जी। और जो शालिग्राम जी होते हैं उनमें उनमें उनके अंदर स्वर्ण होता है, सोना होता है। ये आपको और बता दूं, धातुनाम अस्ति कांचनम, जैसे वो सोने में वास करते हैं वैसे ही सोना शालिग्राम जी में वास करता है। ध्यान दीजिएगा इस बात को।